हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने YouTube channel Shitesh commerce tutorial में आपका स्वागत है। मैं सीतेश कुमार कुशवाहा आज आपको introduction to Nath Panth के फोर्थ लेक्चर में नाथ साहित्य और जैन साहित्य में अंतर बताऊंगा। और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके ड्यूटी माइनर इलेक्टिव सब्जेक्ट के रूप में तो इंपॉर्टेंट है ही, साथ ही साथ आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आपको बता दें कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल सेलेक्ट कर लीजिए ताकि इसी तरह का वीडियो और भी लेकर के आएंगे तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त होगा। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं नाथ साहित्य और जैन साहित्य में क्या अंतर है फ्रेंड्स। तो आपका पहला जो अंतर है, नाथ साहित्य में उपदेशात्मक की प्रधानता रही है। यहाँ पर नाथ साहित्य में उपदेशात्मक की प्रधानता रही है, जिसे धार्मिक साहित्य भी कहा जाता है, ठीक है, जैसे गोरखसार एवं गोरख बोध आदि, ठीक है। और जैन साहित्य में चरितात्मक साहित्य है, जैसे पौम चरियु, यड़ कुमार चरियु, ठीक है। और फ्रेंड्स आपको बता दी, बता दें कि यहाँ पर किसी व्यक्ति विशेष की चरित्रों का वर्णन किया जाता है, ठीक है, और उनके चरित्रों की आ, आ, मतलब साधना की जाती है, ठीक है। और आपको बता दें यहाँ पर जो है आ, दूसरा अंत जो अंतर है, कह रहा है कि नाथ साहित्य में प्रेम कथाओं का अभाव, ठीक है। तो यहाँ जो है नाथ जो थे, आपको बता दें कि ये नारी का विरोध करते थे, तो यहाँ प्रेम कथाओं का अभाव पाया जाता है। और यहाँ जैन साहित्य में आ, किसी व्यक्ति के चरित्र का वर्णन किया जाता है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर आ, प्रेम कथाओं के बहुत सारे रूप आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। अब बात करते हैं तीसरा जो है, नाथ साहित्य में सधुक्कड़ी भाषा का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, जिसमें खड़ी बोली और राजस्थानी का मेल है। फ्रेंड्स आपको बता दें सधुक्कड़ी भाषा यानी हम जिसे खिचड़ी भाषा भी कहते हैं, और खिचड़ी भाषा इसलिए कहते हैं क्योंकि जो साधु संत जो लोग हैं एक स्थान पे टिके नहीं रहते हैं, बहुत स्थानों पे जाते हैं, कई जगहों पे जाते हैं और वहाँ की हर जगह अलग अलग भाषा होती है, तो सभी भाषा उनको थोड़ा थोड़ा मिला करके वो बोलते हैं, तो इसीलिए इनको हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, सधुक्कड़ी भाषा यानी खिचड़ी भाषा, ठीक है। और ये तीसरा जो अंतर है जो जैन साहित्य का, तो कह रहा है कि साहित्य अपभ्रंश भाषा में लिखा जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपको बता दें कि ये बहुत महत्वपूर्ण अंतर है, ठीक है। और फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और नए टॉपिक्स के साथ। तो thank you friends, और बेस्ट ऑफ लक आपके लिए कि आज आपका एग्ज़ाम बेटर जाए, ठीक है फ्रेंड्स, thank you.